Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में जो भी डिस्कस करेंगे वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों के लिए। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि घर को बनाते समय हमें बहुत सी बातें ध्यान में रखनी होती हैं, बट फिर भी कुछ अधूरी जानकारी होने की वजह से कहीं ना कहीं कुछ गलतियाँ हो जाती हैं और उनका नुकसान भी हमें आगे देखने को मिलता है। मैं अगर यहाँ बात करूँ जो मैं बताने वाला हूँ वो मुझसे काफ़ी दिन से कमेंट में एक भाई के थ्रू पूछा जा रहा था सवाल, उनका एक डाउट था। वो डाउट कुछ ऐसा था कि वो एक ही के बंदे के पास नहीं रहना चाहिए और लोगों को भी पता होना चाहिए। उनका कहना ये था कि वो एक घर बना रहे हैं और घर में कुछ Column उन्होंने कम दे दिए हैं, तो वो Column Plinth beam की जो सरिया होती है उसके माध्यम से ऊपर निकालना चाह रहे हैं, यानी कि उसकी कोई Column की फाउंडेशन नहीं होने वाली है। तो इस तरह आप अपने घर में Column दे पाएंगे या नहीं? तो देखिए यहाँ पे मेरा सवाल रहेगा, बिल्कुल नहीं देना है आपको। अगर आपने अभी तक नहीं दिया है मेरे भाई तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आपने दे दिया है तो कहीं ना कहीं मैं आपको बोलूँ तो घर की सबसे बड़ी गलती यही हो सकती है। तो अगर मैं आपको बताऊँ क्यों नहीं देना है, तो इसके ऊपर मैं अगर पहले बोलना चाहूँगा कि हम Column घर में क्यों देते हैं, ताकि हमारे घर का जो भी लोड है वो Column के माध्यम डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, ईज़िली हमारा जो घर का लोड रहेगा वो सिमिलरली जैसे कि स्लैब होता है, स्लैब से Bim, Bim से Column, Column से फुटिंग, फुटिंग से हमारा सॉइल। तो इस तरीके से लोड काम करता है, बिल्डिंग काम करती है, स्ट्रक्चर लोड ट्रांसफ़र होता है। लेकिन अगर आपके Column की कोई फाउंडेशन ही नहीं है तो वो कहाँ ट्रांसफ़र करेगा लोड। तो इस तरीके से यहाँ मैं बस कहना ये चाहूँगा कि अगर आप अपने घर में इस तरह की कोई भी आपके माइंड में थिंकिंग प्लान आया है तो बिल्कुल उसको बंद कर दीजिए, ऐसा कुछ मत करना, क्योंकि कहीं ना कहीं आप अपना घर बनाते हैं तो काफ़ी पैसा इन्वेस्ट करते हैं और वो घर भी कहीं कुछ आपकी गलती की वजह से कमज़ोर हो जाता है तो बहुत ज़्यादा ही अफसोस और दुख होता है। तो मैं इस वीडियो में यही बताना चाह रहा था, वीडियो बहुत छोटी थी इसलिए मैं आपको ये चीज़ क्लियर करना चाह रहा था। वीडियो क्लियर हो गई तो डाउट अगर रह गया तो कमेंट में टाइप कर देना, क्लियर हुई है तो like कर देना, चैनल subscribe नहीं किया तो subscribe भी कर देना। और मैं आपको बता भी दूं कि इस तरह की गलती क्यों होती है, क्योंकि हमें इस तरह की पूरी जानकारी नहीं होती। इसीलिए मैं आपकी मदद करने के लिए मैंने एक सीरीज स्टार्ट की है, House construction series, जिसकी मैं काफ़ी सारी वीडियो डाल चुका हूँ इसी चैनल पर, तो जाके उसको देख लेना। फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज नहीं है। बस आपको करना क्या है, हमें सपोर्ट करिए, चैनल को subscribe करिए, साथ में Bell icon को ऑन करिए ताकि जो भी नई वीडियो डले उसका notification आप तक पहुंच पाए। शुक्रिया, thank you for watching video. देखने।